पूरा एग्जैक्ट। अगर आपको मॉक टेस्ट देना है तो आप हमारे ऐप को, the victory ADDA app है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर आप CRPF head constable minister और एसआई स्टेनो का आपको मॉक टेस्ट दिख भी रहा होगा, आप उसको वहां से बाय करके आप वहां मॉक टेस्ट दे सकते हो। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory ADDA पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपर थर्टी डेज प्लान के बारे में। CRPF head constable ministerial SI steno का एग्जामिनेशन आपको पता है फरवरी में, फरवरी, फरवरी से स्टार्ट है, बाईस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी ये ऑफिशियल डेट है। अभी टेंटेटिव है, अभी कुछ कह नहीं सकते, हो सकता है कुछ आगे पीछे हो सकती है, टेंटेटिव है ये। तो बाईस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के बीच में आपका एग्जामिनेशन है। आज, आज तेईस जनवरी है। तो सुपर थर्टी डेज प्लान बताने वाला हूं जिसके बेस पे आप अपने एग्जाम को क्लियर करोगे। ये वीडियो वही देखें जिनको एग्जाम क्लियर करना है, वरना अभी आप वीडियो से जा सकते हो क्योंकि वीडियो लंबी होगी, आपको बोरिंग लगने लगेगा और मैं आप पे ये मेहनत नहीं करना चाहता। मैं मेहनत उन पे करना चाहता हूँ जिनको सिलेक्शन चाहिए, जो हेड Constable ministerial बनना चाहते हैं, जो एसआई स्टेनो बनना चाहते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। Telegram group से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां जुड़ जाना। इंस्टाग्राम मुझे फॉलो कर लेना और साथ ही साथ हमारे ऐप का भी लिंक आपको वहां मिल जाएगा, तो वहां आप जाकर उसको डाउनलोड कर लेना, वहां पर टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा मैं बता दूं आपको, CRPF head constable ministerial SI steno का फॉर्म आया है तेरह सौ पंद्रह पोस्ट के लिए हेड Constable ministerial में, और एसआई स्टेनो के लिए एक सौ तैंतालीस सीट, एक सौ तिरालीस पोस्ट है, जिसका एग्जामिनेशन की डेट भी ऑफिशियली अनाउंस की गई है बाईस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी, मगर टेंटेटिव है क्योंकि अभी आपको पता है दिल्ली हाईकोर्ट का फैसला आया, उसके बाद डेट को इंक्रीज करने के लिए बोला, एक्सटेंड करने के लिए बोला, यानी कि जो उसकी फॉर्म की लास्ट डेट है पच्चीस जनवरी, उसको बढ़ाने के लिए बोला गया। साथ ही साथ एज में रिलैक्सेशन देने के लिए भी बोला गया, वन टाइम मेजरमेंट देने के लिए बोला गया, मेजर देने के लिए बोला गया। तो मगर हम इस वीडियो में ये बात करते हैं, मान लीजिए कि एग्जाम की डेट आगे नहीं जाती है, बाईस फरवरी ही एग्जाम की डेट होती है, और आज से अगर हम तैयारी, आज जैसे कि अभी हमने पहले कोई तैयारी नहीं की, हमने उतना सीरियसली नहीं लिया, मगर आज से हम ये सोचते हैं कि आज से हम तैयारी और अच्छी करेंगे, अब केवल तीस दिन बचा हुआ है, तो तीस दिन का प्लान क्या होना चाहिए, कैसे पढ़ेंगे तीस दिन के बारे में, कैसे करेंगे, कैसे सब कुछ करेंगे, मैनेज करेंगे, वो ऑल डिटेल मैं आपको बताना, अपनी स्ट्रेटेजी बताने वाला, जिस हिसाब से मैं एग्जाम को क्लियर करता हूँ, मैं पढ़ता हूँ वैसे वो भी आपको बताने वाला हूँ। तो देखते हैं वीडियो में क्या है, क्या क्या चीजें हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि सब्जेक्ट क्या क्या आएंगे। आपको सिलेबस तो पता होना चाहिए। जैसे हिंदी और इंग्लिश दोनों में चॉइस होगी कि हिंदी करनी है कि आपको इंग्लिश करनी है। उसके साथ आपकी रीजनिंग आएगी, मैथ आएगी और जनरल एप्टीट्यूड आएगी। इसमें निगेटिव मार्किंग भी दी गई है, आपको पता होगा जीरो पॉइंट टू फाइव की यानी वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग है। साथ ही साथ सबके पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आने। जनरल एप्टीट्यूड में बहुत ही डाउट है, उसके डाउट के लिए मैंने अभी बताऊंगा, उस पर भी क्लियर करूंगा। सबसे पहले मैं आऊंगा हिंदी और इंग्लिश पे। देखिए, मुझे पता है अधिकतर बच्चे हिंदी चूज करेंगे और हिंदी ही चूज करना चाहिए। अगर आप हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हो तो हिंदी चूज करना चाहिए क्योंकि हिंदी ईजी है। तो सबसे पहले मैं आपको हिंदी की बुक आपको सजेस्ट कर ही चुका हूं, आदित्य की बुक लेना है।
हंड्रेड मतलब हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छी बुक है। उसके साथ आप अगर लूसेंट यूज़ करना चाहते हो तो लूसेंट यूज़ कर सकते हो, बुक बहुत अच्छी है। आदित्य की बुक अगर आप कर लोगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा, ठीक है। तो उसके साथ आपको करना क्या है, हिंदी की बुक के साथ जो उसका सिलेबस है, देखिए हिंदी का सिलेबस आप बचपन से पढ़ते आए हो, ठीक है, अगर हिंदी मीडियम से हो तो उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, थोड़ा रिवीजन की जरूरत है आपको, रिवीजन की। तो आप क्या करोगे, डेली डेली केवल आधा घंटा थर्टी मिनट आप उसको मॉर्निंग में करो, ये आपके ऊपर है, आप अपने टाइम के साथ कैसे मैनेज करोगे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। केवल आधा घंटा आपको थ्योरी पढ़नी है। अगर मान लीजिए आप वर्णमाला पढ़ रहे हो, ठीक है, हिंदी की, तो अल्फ़ाबेट पढ़ रहे हो, तो उसको आधे घंटे में ही आपको मैनेज करना है, क्योंकि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं, क्योंकि अभी आपको और सब्जेक्ट में देना है, साथ ही साथ आपको टाइपिंग भी करनी है, टाइपिंग भी तो डेली प्रैक्टिस करनी है आपको। तो थर्टी मिनट आपको देना है थ्योरी की, केवल थर्टी। उसी के बाद आपको सेम डे, उसी के उसी दिन सेम डे रीजनिंग की भी प्रैक्टिस करनी है। आप गैप ले सकते हो, जैसे आधा घंटा आपने पढ़ा, थोड़ा दस पंद्रह मिनट का रेस्ट ले लिया, कोई बात नहीं, थोड़ा आराम कर लिया। उसके बाद रीजनिंग, रीजनिंग मैं ये बता दूं आपको और भी चीजें, कभी भी दो टफ सब्जेक्ट को एक साथ नहीं लेते, समझे। अगर आप कभी भी मैथ के साथ कभी भी मतलब कि रीजनिंग को मत लो, मैथ के साथ कभी भी रीजनिंग को मत लो, रीजनिंग अलग लो, मैथ अलग लो, दिन को डिवाइड करो, कंटिन्यू दिन में मत पढ़ो, अपनी बॉडी को रिलैक्स दो, माइंड को फ्रेश होने का टाइम दो, तभी आप सही से कॉन्सेंट्रेट कर, मतलब कि बहुत ध्यान लगा पाओगे, कॉन्सेंट्रेट कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे, बोरिंग लगने लगेगा लाइफ में। जैसे अगर मैं कंटिन्यू वीडियो बनाऊं एक, एक घंटे की, आपको बोरिंग लगने लगेगा। वैसे इसमें भी है, तो इसमें भी आपको वेरिएशन रखनी है। आप हिंदी के साथ रीजनिंग रखो, ठीक है। तो थर्टी मिनट अगर आप पढ़ने के बाद थोड़ा गैप दो दस पंद्रह मिनट का, उसके बाद उस सेम डे पे रीजनिंग की आप एक आवर आप थ्योरी और कॉन्सेप्ट क्लियर करो, वीडियोस के माध्यम से क्लियर कर सकते हो, ठीक है। कोई अच्छे यूट्यूब पे पढ़ाने वाले बहुत हैं, मैंने भी रीजनिंग की क्लास दे रखी है, प्रैक्टिस करा रहा हूँ, रीजनिंग की प्रैक्टिस मैं भी कराऊंगा। उसके साथ आप कॉन्सेप्ट क्लियर करो, जैसे कि कोई भी है, मान लो क्लॉक है, कुछ भी है, जो भी चीज़ें जो दी गई हैं उस टॉपिक में, वो चीज़ें वो क्लियर करो। और उसके बाद थोड़ा ब्रेक लो, थोड़ा ब्रेक लो, क्योंकि अब आप हम आने वाले मैथ में। जब मैथ के सेक्शन में हम आते हैं तो मैथ के सेक्शन में हमें ये इंपॉर्टेंट है कि हमारा माइंड बिल्कुल तरह से फ्रेश होना चाहिए, क्योंकि मैथ हमें थोड़ी सी बोरिंग से लगने लगती है, मज़ा नहीं आता। तो मैथ के लिए अपने माइंड को थोड़ा फ्रेश रखो और मैथ लगाते समय आप चाहो तो सॉन्ग का यूज़ कर सकते हो, किसी गाने का, कान में हेडफोन डाल के अच्छे से म्यूजिक सुनो तो थोड़ा सा और कॉन्सेंट्रेट होता है। तो म्यूजिक के साथ, गाने के साथ अगर आप इसको मैथ को लगाओ, इंटरेस्टिंग हो जाती है, ठीक है। तो आपको दो घंटे मैथ लगानी है, दो घंटे, दो घंटे में आपको कॉन्सेप्ट भी समझना है और आपको उसकी प्रैक्टिस भी करनी है। और कभी भी मिक्स क्वेश्चन अभी नहीं लगाने हैं आपको, मतलब थर्टी डेज के प्लान में स्टार्टिंग में आपको मिक्स क्वेश्चन नहीं, अभी मैं आपको बताऊंगा और भी चीज़ें। उसके साथ जैसे आप मैथ पढ़ो, मैथ पढ़ने के बाद थोड़ी अपनी बॉडी को रिलैक्स दो, थोड़ा रिलैक्स दो अपनी बॉडी को कि अब आप इसको सुबह स्टार्टिंग में भी कर सकते हो, दिन के स्टार्टिंग में भी कर सकते हो, या फिर आप सेकेंड टाइम में कर सकते हो। उसके बाद आता है जर्नल एप्टीट्यूड। देखिए जनरल एप्टीट्यूड, और साथ ही साथ आपसे ये भी कह दूं ना, मेहनत करोगे तभी होगा सिलेक्शन। घर बैठे सोचने से, सपने देखने से नहीं होगा। सपने देखे हो तो सपने तुम्हें ही पूरे करने पड़ेंगे, ठीक है। कंप्यूटर, देखिए जनरल एप्टीट्यूड का भी फिक्स टॉपिक नहीं है, कहीं पर भी नहीं मिल पा रहा। कोई बोला जीके जीएस आएगा, कोई बोला क्लरिकल एप्टीट्यूड आएगा, कोई बोला कंप्यूटर। मैं आपसे कहूंगा कि आप कंप्यूटर तो पढ़ते ही हो आईटीबीपी बीएसएफ के लिए, जीके जीएस आप एसएससी जीडी वगैरह के लिए पढ़े होगे, ठीक है, तो जीके जीएस बढ़िया है, एमटीएस के लिए भी पढ़ोगे। उसके साथ क्लरिकल एप्टीट्यूड आप बीएसएफ के लिए पढ़ोगे, तो जाहिर सी बात है तीनों टॉपिक आपके कंप्लीट हो रहे हैं। क्लरिकल एप्टीट्यूड की मैंने वीडियो बना रखी है, आप देखो जाकर टॉपिक लो, कोई मतलब मेहनत करने की जरूरत नहीं है। जीके जीएस में थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है, रिवीजन करने की जरूरत है, पढ़ने की जरूरत है। आप इसको एक घंटा दो, मैं कह रहा हूं, और साथ ही साथ कंप्यूटर के लिए तीस मिनट दो, तीस मिनट कंप्यूटर के दो, थोड़े से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, ठीक है, थ्योरी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, ठीक है। अगर हम यहाँ देखें तो आपका दो घंटा, लगभग मैंने दो घंटा आपका यहाँ लिया है, दो घंटा ये हो गया, दो दो चार घंटा, चार एक पांच और साढ़े पांच। आपको डेली पांच से छह घंटे अगर आप पढ़ लोगे ना अच्छे से, तो आपका सिलेक्शन तो हंड्रेड परसेंट है भाई। छह घंटा बस बोल रहा हूं आपसे, सो चौबीस घंटे होते हैं, चौबीस घंटे में अगर छह घंटे अगर माइनस कर दें तो आपके अट्ठारह घंटे बचते हैं, और अट्ठारह घंटे में अगर आप आठ घंटे नींद भी पूरी कर लेते हो फिर भी दस घंटे आपके पास बचते हैं, जिस दस, दस घंटे में आप चाहे तो कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। टाइपिंग करने जाओगे दो घंटे अगर टाइपिंग करने मान लीजिए कोई घर से दूर है, आने जाने में भी समय लगता है, तो दो घंटे मान लीजिए आपके उसके वेस्ट होते हैं, फिर भी आपके पास आठ घंटे बचेंगे, जिस आठ घंटे में आप अपने आप को एंजॉय कर सकते हो, ठीक है, अपनी चीज़ें कर सकते हो, फ़ोन पे कॉल, वीडियो, मूवीज जो भी देखना चाहो कर सकते हो। आपसे मैं केवल साढ़े पाँच घंटे मांग रहा हूँ, छः घंटे आप इतने ही दे दो, मिनिमम है ये, इतने तो देने ही पड़ेंगे आपको सिलेक्शन के लिए। तो जैसे ही अगर आप पहले दिन आपका होता है तो सेकेंड डे, सेकेंड डे आप उसी चैप्टर्स के, जैसे हिंदी में आपने थर्टी मिनट दिए किस, तो अगले दिन आप उस जो हिंदी पढ़ोगे तो हिंदी में आप क्या करोगे कि हिंदी में उस जो भी टॉपिक पढ़ा, जैसे वर्णमाला पढ़ा, तो उसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, उसके बाद छोड़ दोगे। उस तरह से रीजनिंग तो आप करते ही आ रहे हो, ठीक है, उस तरह करते हो, मतलब ये, ये सब तो मैथ वगैरह तो डेली चलेगा, ठीक है, ये डेली चलेगा। जब तीसरा दिन आएगा आपका, पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा दिन आप मॉक टेस्ट दोगे, फुल मॉक टेस्ट दोगे, फुल मॉक टेस्ट समझ रहे हो, फुल मॉक टेस्ट दोगे, मॉक टेस्ट दोगे, सौ क्वेश्चन का पूरा पूरा सौ सौ क्वेश्चन का दोगे पूरा एग्जैक्ट। अगर आपको मॉक टेस्ट देना है तो आप हमारे ऐप को, the victory ADDA app है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर आप CRPF head constable minister और एसआई स्टेनो का आपको मॉक टेस्ट दिख भी रहा होगा, आप उसको वहां से बाय करके आप वहां मॉक टेस्ट दे सकते हो। मैं चाहता हूं कि आप एग्जाम से पहले कम से कम 10 मॉक टेस्ट दे के जाओ। इसीलिए मैं तीसरे दिन बोल रहा हूं, हर तीसरे दिन बोल रहा हूं। तीसरे दिन से मतलब है कि आप 30 दिन में 10 टेस्ट तो दे ही लोगे, हर तीसरे दिन मतलब बोल रहा हूँ, 10 नहीं दे पाओगे 9 तो दे ही लोगे, 8 तो दे ही पाओगे ना। तो हम भी आपको 10 मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं और 10 मॉक टेस्ट आपको काफ़ी किफ़ायती दाम पे मिल रहे हैं, मात्र 99 रुपीज़ में आपको। तो आप जाके तुरंत लिंक आपको दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में भी छोड़ दूंगा, वहां से जाके आप इसको बाय कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप में भी डाल दूंगा, ठीक है, वहां से मॉक टेस्ट। तो थर्ड डे आप फुल मॉक टेस्ट दोगे और मॉक टेस्ट को आप एनालिसिस करोगे कि कहां पर गलतियां हुई, कहां पर मैंने क्या किया। और मॉक टेस्ट देने का मतलब है कि आप 2 घंटे बस, 1 घंटे आप मॉक टेस्ट दोगे और 1 घंटे आप एनालिसिस करोगे, ठीक है। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप उस दिन पढ़ाई नहीं करोगे, उस दिन भी आपको पढ़ना है। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, केवल आपको मैथ और इधर जनरल एप्टीट्यूड में थोड़ा जीके जीएस में प्रॉब्लम होगी, बाकी और कोई भी सब्जेक्ट इतना हार्ड नहीं है। रीजनिंग में थोड़ा सा क्लियर करना है, बाकी मैथ में आपको मेहनत करने की जरूरत है, इधर साइड भी थोड़ा हल्का फुल्का पढ़ना है बस। तो आप 2 घंटे यहां दोगे, उस 2 घंटे के करने के बाद आप फिर से उसी रूटीन में आओगे, ठीक है। और जब आप मॉक टेस्ट को एनालिसिस करोगे तो आपको यह भी पता चलेगा कि आपके कौन से टॉपिक वीक हैं और कौन से टॉपिक स्ट्रांग है। और जो टॉपिक आपका वीक होगा उस टॉपिक को उठाना और फिर उसकी प्रैक्टिस करना थ्योरीज वाइज, कॉन्सेप्ट वाइज और ऐसे करना। तो आप 30 डेज के प्लान को ऐसे ही करोगे, मतलब 2 दिन आप पढ़ोगे, फिर तीसरे दिन मॉक टेस्ट दोगे, फिर 2 दिन आप पढ़ोगे, फिर तीसरे दिन मॉक टेस्ट दोगे। और मॉक टेस्ट देने से फायदा आपको ये मिलता रहेगा कि आपको ये पता चलता रहेगा कि आप कितने पानी में हो, आपकी औकात क्या है, आपके अंदर घमंड नहीं आएगा, आपके अंदर एटीट्यूड नहीं आएगा, नहीं मुझे सब कुछ आता है। जिस दिन आपके अंदर एटीट्यूड आए, घमंड आए, उस दिन एक मॉक टेस्ट लगाना और आपको अपनी औकात पता चल जाएगी कि आपकी औकात क्या है, अभी आप कितने नंबर के काबिल हो। और जैसे आपको पता चलेगा कि आप इतने नंबर के काबिल हो, आपको रियलाइज हो जाएगा कि मुझे मेहनत करने की जरूरत है। और जैसे ही आप मेहनत करोगे, आप अपने आप को और डेवलप करोगे और क्या बोलते हैं, एक सीढ़ी और चढ़ोगे। तो अपने आप को जांचना है तो मॉक टेस्ट लगाना जरूरी है। ये परीक्षा है जो आपको बताती है कि आप कितने पानी में हो और आपने अभी तक क्या-क्या पढ़ा हुआ है। तो मॉक टेस्ट जरूर लगाना ताकि आपको अपने बारे में भी एनालिसिस होती रहे। नहीं दुनिया में कौन बताएगा भाई, बताओ कौन बताएगा तुमको कि भाई तुम इतने अभी पानी में हो, तुम्हें ये नहीं आता। कौन, कोई नहीं बताने वाला भाई, सबको अपनी चिंता है, सब अपना करना चाहते हैं। तो मैं बता रहा हूं कि आपको ऐसे ही पढ़ना है। क्लरिकल एप्टीट्यूड में ज्यादा मेहनत करने जो होता है नहीं, जीके जीएस से मेहनत करने जो होता है थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा।
इसीलिए मैं एक एक घंटा इसमें दे रहा हूँ, एक घंटा पढ़ो। और मैं बता रहा हूँ, अगर मैं एक घंटा लिख रहा हूँ ना तो एक घंटा डेडिकेटेड एक घंटा है। डेडिकेटेड में समझ रहे हो कि उस एक घंटे में आपको कुछ भी नहीं करना, मोबाइल साइड में होगा, मोबाइल को नहीं छूना है। अगर मोबाइल से पढ़ रहे हो तो मोबाइल में मतलब कि कोई कॉल नहीं आए, कुछ ना आए, ठीक है, उस समय किसी से बातचीत नहीं करनी है, अपने आप को टाइम देना है और अपने आप को टाइम देना सीख लो, ठीक है, नहीं तो कल तुम किसी और के लिए काम करोगे, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये में काम करोगे। अगर अभी अगर सरकारी नौकरी नहीं लगी ना तो ऐसे ही तुमको कोई लेके जाएगा ठेके पे काम करवाएगा। तो अपने लिए काम करना सीख लो। ये है सुपर थर्टी डेज का प्लान कि आप दो दिन पढ़ो, तीसरे दिन मॉक टेस्ट दो और अपने आप को जांचो और पढ़ते रहो। ऐसे आप टॉपिक वाइज पढ़ो। देखिए आप कितने पानी में हो ये आपको पता है, आपका कौन सा टॉपिक कंप्लीट है ये आपको पता है, आप किसमें स्ट्रांग है ये आपको पता है। तो आप अपने प्लान को ऐसे ही करो। आपको लगता है कि मैथ में आपको और मेहनत करने की जरूरत है तो आप और मेहनत करो। आपको लगता है कि आपको जीके जीएस आती है तो आप उसमें कम मेहनत करो। आपको लगता है हिंदी आपको आती है उसमें और कम मेहनत करो। आप चाहे तो स्किप कर सकते हो, आप चाहे तो स्किप कर सकते हो, चाहते हो हिंदी अगर आपको लगता है आती है तो हिंदी मत पढ़ो, आप मैथ में फोकस करो। मगर हर तीसरे दिन आपको एक मॉक टेस्ट देना है, वीकली मॉक टेस्ट नहीं देना है, हर तीसरे दिन आपको एक मॉक टेस्ट देना है। वीकली मॉक टेस्ट दोगे तो इतना समय नहीं है, तीस, तीस दिन ही बचे हुए हैं। अगर 22 फरवरी को एग्जाम कंडक्ट हो जाता है तो I hope हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, अभी कुछ कह नहीं सकते। अगर हो जाता है तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी और आप, मैं कह रहा हूं कि आप सच में विजयी भवोगे, मतलब कि जीत के आओगे, झंडा गाड़ के आओगे अगर आपने ऐसे पढ़ाई कर ली, ठीक है। बुक्स तो मैंने बताई रखी है, इसके लिए आदित्य की ले लो रीजनिंग के लिए, आर्यन की ले लो मैथ के लिए, आर एस अग्रवाल ट्रिकी बुक आती है वो ले लो। जनरल एप्टीट्यूड में आप कंप्यूटर के लिए कोई भी बुक ले सकते हो, ट्रिपल सी की मैंने बता रखी है। जीके जीएस के लिए आप लूसेंट वगैरह यूज कर सकते हो, लूसेंट की एक ऑब्जेक्टिव टाइप की बुक आती है वो। क्लरिकल एप्टीट्यूड में पढ़ा ही रहा हूँ, मैथ की क्लासेस भी दे, दे मतलब मिल, मिल जाती है, हिंदी की क्लास क्लासेस हमारे चैनल पे मिल जाती है the victory अड्डा पे, ठीक है, the victory adda study, ठीक है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से मॉक टेस्ट का भी लिंक दे दिया है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां हमारा ऐप डाउनलोड करके वहां से कर सकते हो। रीजनिंग की मैं क्लासेस दे रहा हूँ, मैथ की क्लासेस दे रहा हूँ, जनरल एप्टीट्यूड में हमें इसकी क्लैरिकल की मिल जाती है, कंप्यूटर ऑलमोस्ट हम हमारे चैनल पे आपको सारी क्लासेस मिल जाती हैं। तो अगर आपको प्रैक्टिस करना है, अगर आपको लगता है कि भाई मैंने सब कुछ कंप्लीट कर रखा है, अगर आप प्रैक्टिस प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमारे चैनल पे आकर प्रैक्टिस कर सकते हो। देखिए प्लानिंग, देखिए मैं ओवरऑल चीजें बता रहा हूँ एक कॉमन बच्चे के लिए जो मतलब जो सोच रहा है पढ़ने के लिए, तीस दिन में सोच रहा है कंप्लीट करने के लिए, ये प्लान उनके लिए। मगर अगर आप एडवांस लेवल की हो, माने आपने सारे चौबीस सारे टॉपिक कंप्लीट कर रखे हैं और आपको लगता है कि अब बस मैं मुझे प्रैक्टिस करने की जरूरत है और कुछ नहीं, तो आप हमारे चैनल से प्रैक्टिस कर सकते हो, the victory adda study. वहाँ चैनल को Subscribe कर लो, वहाँ से जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हो। वहाँ क्लासेस मिलती रहती है, हिंदी की, जीके जीएस की मिलती रहती है, क्लरिकल एप्टीट्यूड की क्लासेस है, मैथ की क्लासेस भी है, रीजनिंग की है, हिंदी की क्लासेस है, इंग्लिश की क्लासेस नहीं है, इंग्लिश को इंग्लिश बहुत ज़्यादा मतलब कि वो नहीं है, अट्रैक्टिव सब्जेक्ट नहीं है बच्चों के लिए, हिंदी ज़्यादा करते हैं, तो वहाँ पे क्लासेस। तो ये एक सुपर थर्टी डेज़ का प्लान है, आप ऐसे फॉलो करो, डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी, आप सफल होगे, आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। आपको पता ही है सीआरपीएफ ने पूरा शेड्यूल बना रखा है और आपको पता है जून तक सारी चीज़ें खत्म होने वाली है, तो इससे अच्छा मौका तो आपको नहीं मिलने वाला। इस साल आपको वर्दी मिल जाएगी, सिलेक्शन मिल जाएगा, सैलरी उठाओगे, सरकारी बैंक अकाउंट खुल जाएगा, ठीक है। तो जाते जाते जरूर बताना वीडियो कैसी लगी, लाइक जरूर कर देना, कमेंट बॉक्स में अपना फेवरेट पार्ट बताना कि आपको क्या अच्छा लगा, जो कुछ कमी हो तो कमी बताना, ठीक है। तो वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को Subscribe जरूर कर देना। अभी के लिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.